सबसे पहले तुम्हें शुरू करना चाहता हूँ मेरे खाल से कल एक रैली या एक सम्मेलन जंतर मंतर पर होने वाला है ये विमेंस रेजर्वेशन बिल के उपर हो रहा है अगर आप हमारे दर्शकों को बताएं कि इस पर आप अभी क्यों धर्णा कर रही है या इस पर अभी क्यों प्रदर्शन कर रही है और क्या है मुख्यमा देखे कल मार्च दस्तारिक को सुबह 10 बजे से 4 बजे तक हम अंचन पे बैट रहे एक दिन के लिए महिला आरक्षन बिल के लिए यह हम लगातार पूछते आ रहे हैं ऐसा नहीं है कि अभी पूछ रहे हर महिला दिवस पर चर्चा होता है पार्लमेंट में हर महिला दिवस हम पूछते आते और कोई भी मंचों ने दीचे महिलाओं के मुद्दा आता है तो हम लगातार इसको उटाते आ रहे और इसमें है भारती जनता पाटी से और मोदी जी से कि आप यह historic opportunity को खो मत देना आप महिलाओं के पक्ष में खड़े हो जाए और बिल इंट्रद्यूस कीजिए क्यूंकि आपने 2014 के मैनिफेस्टों में भी बताया है 2019 के मैनिफेस्टों में भी बताया तो यह टाइम आ गया लास्ट दो सत्र बचे आपके तो इसमें आप इंट्रद्यूस कर दीजे बस इतना ही अनुरोद मेरा मोदी जी से है और एक आर बात में जोड देती हूं उसमें जब से 1996 में बिल का इसका drafting नहीं हुआ है कभी विपक्षदलों का meeting नहीं हुआ है कभी किसी expert committee का meeting नहीं हुआ है कुछ भी इस बिल पे movement नहीं है तो मेरा इतना ही request है last two आपके पास sessions है तो आप introduce करिए सारे पार्टी सापको support करेंगे कल हमारे rally में भी बहुत सारे parties जूड रही है तकरीबन 18 parties ने हमें बोला है कि वो आएंगे कल हमारे साथ सपोर्ट करेंगे खर हर एक party के अलग-अलग मुद्दे हैं इस्यूस हैं पर फिर एक चर्चात शुरूओनी चाहिए ड्राफ्टिंग शुरूओनी चाहिए तो at least next session में introduction हो सकता है आपको लगता है कि ये एक मौका बन सकता है विपक्षी एकता को एक बार फिर से प्रदर्शित करने का जरूर बन सकता है और जो like-minded parties होंगे जो ये मुद्दे से सहमेत होंगे जिनको लगता है कि महिला आरक्षन बिल को लेके आना चाहिए महिलाओं का भागेदारी होना चाहिए सत्य में तो वो जरूर हमारे साथ चलके आएंगे और ये प्रदर्शिन में जितने भी लोग आएंगे तो जाहरे कि कल पार्लमेंट में जब बिल इंट्रोडियूस होगा तो इनका भी मदद मिलेगा और साथ में उनके जो अब्जेक्शन होंगे ड्राफ्टिंग कमिटी के सामने वो रख भी सकते हैं तो एक प्रॉसेस तो शुरू करेंगे कॉंग्रेस और बियारेस के रिष्टों में तो अगर मकसद एक है मुद्दे एक है तो फिर आप एक साथ क्यों नहीं दिखाई देते हैं तभी तो कुछ विपक्षी एकता में बात ही हो वरना तो गोल-गोल नौ साल से गूमी रहे हैं विस चक्कर के 75 अट्रिए को इंडिप्ड़ेंस अगया है सब सेज़ादा किसने रूल किया इंडिया को अंग्रैस ने रूल किया और ब्यारेस पर्टी को हमारे नेता को मरए पाटी का फिलोस्पिये है कि कॉंग्रेस जिस तरीके से इस नेशन के लिए काम कर सकता था उन्होंने पूरा इस्यूस जे बाते हैं जयसे आप कह रहे हैं की Women Reservation Bill है है क्यूंकि वह एक ऐसी महिल आया है जिन्होंने बिल पारित करने का ना है पारित कर भी उन्होंने दिका है धुट लोकसगा उनको करना ही पाई तो sincerity काम जहां हुआ है daha हुआ है उनको बात नहीं करेंगे, यह बोलेंगे कि हम टीम प्लेयर लेंगे, तो तब तक तो कोई पार्टी उनके साथ काम करने को तयार नहीं है, सिर्फ ब्यार इसकी बात नहीं है, हर एक पार्टी को वह इपराइब नाडू में खड़के जी गए पेश करें, तब अगर BRS आगे नहीं बढ़ती है, तो तब हमारे responsibility होगा, लेकिन जब तक वो काम वो नहीं करेंगे, हम क्यों सोचेंगे इसके बारे, तो अगर करते हैं, तब तब सोचा जाएगा, जरूर उनका क्या है, एजंडा क्या है, इस्यू क्या है, क्यूंकि बहुत सारे issues में BRS का एक revolutionary agenda है, हम मानते कि एक बड़ी सी बड़ी पानी के बांध होना चाहिए, बहुत सारे projects बनने चाहिए, irrigation में, क्यूंकि हमने बंद के दिका आया तेलंगाना में, लेकिन Congress Party या BJP के एजंडा में ऐसे मुद्दे ही नहीं, उनके एजंडे तो अलग है, तो एजंडा पे भी बात होना चाहिए, हम पहले भी Congress के साथ रह चुके है, तलंगाना के गटन के पहले, लेकिन तब एक कॉमन में में प्रोग्राम बनाता, जिसमें तलंगाना पॉइंट था, इसलिए हम मिल के काम के, तो वो सब बन सकता है, लेकिन कब बन सकता है when Congress will leave its arrogance, और जब आत्मशोधन करके जब बाकी पार्टी के साथ मिल के काम करेंगे, तब सोचेंगे जरूर, एक सवाल मैं पूछना चाहता हूँ, थोड़ी देर पहले आपका एक ट्वीट देखा जिसमें आपने ये कहा कि मेरा ये फंक्चन था दिल्ली में, और सब को मालम था, पोस्टर वगएरा, सब चप गए थे, और फिर मुझको समन कर दिया एडी ने, नौ तारीक को, ये जानते हुए की भी फंक्शन है, अब आप 11 तारीक को एडी के सामने पेश होंगी, आरोप मुख्य रूप से आप क्या लगा रही हैं, कि एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट ने ये समन इसलिए दिया क्योंकि आपको धर्ना करने से रुकना थ देखें, एन्फोर्स्मेंट डिरेक्टरेट जो है ED या CBI या IT, पहले तो हम कहते थे कि ये पिंजरे में बंध है, कॉंग्रेस के पिंजरे में बंध है, लेकिन अब तो ऐसा लगता है कि पिंजरा-बिंजरा कुछ नहीं है, ये तो बिलकुल बारती जंता पार्टी के एक् रखा है कि पॉलेटिशन को छोड़िये, सारे के सारे बिजनेस पीपल को, सारे के सारे स्कूल्स को, कॉलेजिस को, इतने लोगों को इन्हों ने रेड किया है, पता नहीं क्यों सड़नले एलेक्शन के पहले इनको याद आ जाता है, तो इसलिए आज पूरा देश में बच् दे देंगे सवालों का, गिरफ्तार कर लिया तो, मैं क्या बोलती हूँ, जो एक ये काला कानून है, सेक्शन 50 ED के जो पास है, उसको रिपील करने के लिए हम बहुत लोग बहुत सबार डिमांड कर चुके, वो सुप्रीम कोर्ट में मैटर पेंडिंग है, उसके तहत होता य कोट के पास जाएंगे, कल को जनता के अदालत में जाएंगे, अदालत में जाएंगे, फिर हम और क्या कर सकते वे पक्षी ने था, पहले कॉंग्रेस पार्टी ने अमर्जन सी के टाइम पे मैसा का मिस्यूज कैसे किया था, अब EDI का मिस्यूज ऐसा हो रहा है, एंड इट नाट गूड फर दे कंट्री, यह तो एक अंडिकलेड एमर्जनसी है, तब तो इंदरा जी ने तो यह एमर्जनसी के टाइम का जो मिसा कानून यह उसी का एक्स्टेंशन आप कह रही है यह वाला कानून अभी तो इनका बरता हो देखके तो लग ही सहरा है, क्यूंकि इनका एक ही तरफ है नजर, ओपोजिशन में ही करप्शन नजर आता है इनको, सीधे सीधे ओन कैमेरा, आट करोड रुपे बिजेपी के विदायक के गर्मे करनाटका में मिलते हैं, एडी को दिकाए नहीं पड़ता है, यह तो वेकेशन में है या सो रहे होंगे, फिर सीधा सीधा प्रदान मंत्री जी को लिखते हैं कि 40% आपके गर्मेंट कमिशन पूछ रहे हैं, तो कोई डिसकशन नहीं होता है, कोई चर्चा नहीं होता है, कोई सुमोटो केस नहीं होता है, क्यों आपोजिशन के ही तरफ देखते हैं, मैं करप्शन किसी पार्टी में भी कंट्रोल यह टॉलरेट नहीं करना चाहिए, कंट्रोल करना चाहिए, करॉप्शन को, लेकिन सिर्फ और सिर्फ ओपोजिशन के तरफ ही ED, CBI, NIA, IT, सभी देखते हैं, क्योंकि यह इंडिपेंडेंट समस्ता नहीं रही हैं अभी, यह सारे एक्स्टेंडेड वर्जन ओफ भारती जनता प करना है, उनका मालूम है, क्लारिटी है, क्योंकि उनको एक्सेंशन पे-श्चेंशन सरविस का मिलते रहता है उनके डिर्क्टर को, ED के डिरेक्टर को, SBIK को, SBI के डिरेक्टर को, LIC के डिरेक्टर को, तो एक्सेंशन मिल रहा है, as a favor, they are working for the party, not the government, which is very unfortunate. और to the parliament feed or in austviamente से में पर लिवारिटी है आप खार ऐंगे सिरन कि थिस पीढ प्रामूरोरी आपकी से परह with अंधी कम फीड़ बेंदक आप परा मिश्रेशन पेंड़ और जसक बांगा उस– mulherby हो ад Ό तो वो हमारे देश के लिए अच्छा है जनता के लिए अच्छा है not only just for women it is good for the whole of democracy एक मैं आखरी सवाल आपसे पूछना चाता था जो Minister of Tourism and Culture है जी किशन रेड़ी आप ही के राज्य से आते हैं उन्होंने आज एक बयान दिया आपका जो दिन भर का जो बयान आया उसके बाद और वो कहते हैं कि के कविता जी pretend कर रही है कि वो एक victim है कि उनके साथ बहुत बुरा हो रहा है ऐसा कुछ नहीं है उनको ये pretend करनी की जरुवत नहीं है और वो इसलिए कर रही हैं to deceive other people और उनका एक एना है कि इसका कोई सत्थी नहीं है इस बात में कि ED जो है वो उपोजिशन को टार्गेट करता है अगर कुछ गड़बड है तो ED जांच करेंगे करने दो ना हम पूरा-पूरा कोपरेट कर रहे हैं ED जांच से हम कोई मुकरते नहीं है हम वापस नहीं जा रहे हैं पीछे नहीं हट रहे हैं लेकिन जब बील संतोज साब को तेलंगाना का SIT बुलाता है तो बाग के चले गए ना कोट के पीछे चुप गए कोट के बाद कोट फिर CBI टेक ओर करती है SIT को फिर CBI तो पूरा मामला कोल स्टोरीज में रख देगी बील संतोज साब कहीं नहीं जाएंगे कोई आंसर नहीं देंगे अधानी जी के ओपर हम पूरा ओपोजिशन इतना शोर मचा रहा है लोग भी आज बोल रहे हैं व्लक देखिए कोई चरचा नहीं ह вами कोई सोपेस्न केस नहीं बनता एंटर इंथ क्रेशन रोड़िस आपको यह सब पता नहीं है वो central level का ज्यादा उनको यह नहीं होता है knowledge क्योंकि जो हमेशा जूट बोलते हैं कि कितना central से fund में लाया है तेलंगाना में उसके बारे में भी उनको पता नहीं होगा कितना fund नहीं मिला है पता नहीं होता है कौन सा scheme तेलंगाना में आया नहीं है पता नहीं होते हैं मैं अन्हों कुछ नहीं और है की प्रता करो पटा हैं। कि के सीयार जी में जो मुकेमंनत्री हैं उन्हों आए जोगेवसर तरह एडवांस कर दिया। जुनावा अपने जीत भी गए। इस बार आपको लगता है कि फिर कुछ सुगुगाहट हो रही है क्या चुनाओ जल्दी किये जाएंगे अगर अगर उसके बारे में कुछ बताना चाहें देखे पार्टी का आज अफ नौ ऐसा कुछ सोच तो है नहीं लेकिन हम एक ऐसे पार्टी है जो पोलिटिकल स्टाटीजी के अगर अगर आपको लगता है यह उसी तेलंगाना चुनाओ के चलते हो रहा है या बिल्कुल तेलंगाना का चुनाओ डिसंबर में खतम हो जाएगा तो डिसंबर तक तो यह लंबा टीवी सीरियल के चैसा किछते रहेंगे एक के बाद एक रेड होगा अब मेरे उपर हो रहा है कल किसी और के उपर होगा यह तो चलता ही रहेगा सिलसला जारी रहेगा और आपके लिए बहुत न्यूस बनता रहेगा कोई टेंशन नहीं उसमें लेकिन उसके बाद इमीडिएटली बंद हो जाएगा क्योंकि हर एले डरादम काके किसी पार्टी को सब्डूड करके, आप लोगों के पास जाओ, काम करो, लोगों के दिल जीतो, बाद में चुनाओ जीतो, यह बैकड़ोर पॉलिटिक्स कितना देर करोगी? के कविता जी, बहुत-बहुत धन्यवाद एंजटीव से बात करें।